आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही इजी और क्विक बन जाने वाले breakfast की recipe. तो चलिए टाइम को ना वेस्ट करते हुए recipe शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर एक मिक्सिंग बॉल लिया है और इसके अंदर आधे कप के करीब हमने बेसन डाला है। ये देखिए। अब हम इसके अंदर एक चौथाई चम्मच डालेंगे हींग। हींग डालना ऑप्शनल है। आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं लाल मिर्च। आधे चम्मच से थोड़ा सा कम नमक और यहाँ पर ये थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर। अब हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे, उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, पानी थोड़ा थोड़ा ही डालिए, नहीं तो लम्स पड़ जाएँगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेना है। कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा ठीक इसको हम नहीं बनाएँगे। अब इसके अंदर डालेंगे हम एक छोटी शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई, एक छोटा प्याज बारीक कटा हुआ। आप अपनी पसंद की वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। और ये एक छोटा टमाटर। और यहाँ पर कुछ धनिया पत्ता अच्छे से वॉश करके बारीक कट करके डाल लेना है। अब इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये थोड़ा थिक लग रहा है तो मैं थोड़ा सा पानी और ऐड कर रही हूँ। अब आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी। अब इसको हम कवर करके छोड़ देते हैं और आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने ब्रेड ली है। ब्रेड को इस तरीके से कट करेंगे। ये देखिए, अगर आपको इस तरीके से कट करने में परेशानी होती है तो आप इसको कुकी कटर से या किसी कटोरी की हेल्प से भी कट कर सकते हैं। उससे इसकी शेप बदल जाएगी, पर ये अच्छे से कट हो जाएगा। ये देखिए, अब हमने एक तवे के ऊपर थोड़ा सा बटर डाला है। आप चाहें तो घी का यूज़ भी कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पर ये ब्रेड रख दी है, फ्लेम को हमने मीडियम रखा है। अब ये जो हमने बैटर बनाकर रखा था इसके ऊपर इस तरीके से डाल देंगे और अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। ये देखिए, और जो हमने ब्रेड का बीच का पीस काटा था उसको भी वेस्ट नहीं करेंगे, इसके ऊपर ही लगा देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। फिर से इसके ऊपर बेसन डालेंगे। ये देखिए बैटर, और अच्छे से इसको स्प्रेड कर देंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है देखने में भी, खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। एक तरफ से अच्छे, अब हम इसके ऊपर डाल रहे हैं कुछ ओरिगेनो, कुछ चिली फ्लेक्स। एक तरफ से सिकने के बाद इसको फ्लिप कर देंगे। ये देखिए, लगभग दो से तीन मिनट में ये breakfast बनकर तैयार हो जाता है। इसी तरीके से सारे हम ब्रेड toast बनाकर तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं देखने में कितने टेस्टी लग रहे हैं और खाने में तो ये बहुत ही यमी लगते हैं। तो अगर आपको आज की recipe पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Bye bye.